मन लेके तू चला है जलती आंच पे, डर है कि पिघल न जाएं सपने कांच के। एक दिन सबको मिल जाएगा खुद ही अपने आप, कह के तू न दे किसी को बातों के जवाब। तू हारना नहीं जब तक दिल में जीत है, जीत है। सब कुछ मुमकिन है अगर तुझ में उम्मीद है, उम्मीद है। तू भूल जा बस ये मुश्किल अब क्या चीज है, चीज है। सब कुछ मुमकिन है अगर तुझ में उम्मीद है, उम्मीद है। आसान नहीं है सफर तेरा, आया नहीं है हश्र तेरा। मिलती अगर है नाकामियां, राहों में है जो दुश्वारियां। ये लिख ले तेरी कोशिशें जाएंगी ना खराब, तकलीफों के आगे कहीं खुशियां हैं बेहिसाब। तू हारना नहीं जब तक दिल में जीत है, जीत है। सब कुछ मुमकिन है अगर तुझ में उम्मीद है, उम्मीद है।
ओम शांति। तो इस Diabetes Hope Retreat के तीन दिन के सीरीज़ का आज तीसरा दिन है। तो आज के इसमें हम फैक्ट्स एंड फिक्शन, मतलब Diabetes के बारे में जो भी मिसकंसेप्शन से वहम है और क्या सच है उसके बारे में देखेंगे।
तो जैसे हमने गाना सुना है तो इसमें बहुत सारी ऐसे पॉइंट्स है जो Diabetes को बहुत ही लागू करता है। मन लेके तू चला है जलती आंच पे, डर है कि पिघल न जाए अपने सपने कांच के। एक दिन सबको मिल जाएगा खुद ही अपने आप, कह के तू ना दे किसी को बातों के जवाब। तू हारना नहीं जब तक दिल में जीत है जीत है। सब कुछ मुमकिन है अगर तुझे उम्मीद है उम्मीद है। तू भूल जा बस ये मुश्किल अब क्या चीज़ है चीज़ है। सब कुछ मुमकिन है अगर तुम्हें उम्मीद है उम्मीद है। तो क्योंकि <clears throat> Diabetes के बारे में जब भी स्पेशली फर्स्ट टाइम जब डायग्नोस होता है, बहुत सारे लोग डर जाते हैं, क्योंकि पहले ही बहुत कुछ सुन चुके होंगे अपने रिलेटिव से या अड़ोस पड़ोस वाले कि ऐसा हो जाता है, वैसे हो जाता है, आपका लाइफ ऐसा हो जाता है। तो ये डर बैठ जाता है, उसी डर से वो कुछ भी इनिशिएशन नहीं लेते, अपने परिवर्तन, अपने लाइफस्टाइल को चेंज करने में आगे नहीं बढ़ते हैं। तो इसीलिए ये जो भी मिथ है, ये जो भी वहम है, उसको दूर करना बहुत ज़रूरी है। उसके लिए नॉलेज की ज़रूरत है। इसीलिए बाबा भी पहले हमको ज्ञान देते हैं ना, क्योंकि जो भी हमारे पास्ट जो भी मिसकंसेप्शंस थे भक्ति मार्ग में, वो बाबा अभी क्लियर कर रहा है ताकि हम आगे बढ़ सके। तो ज्ञान का बहुत ही इम्पोर्टेंट रोल होता है जीवन में परिवर्तन लेके आने के लिए। तो आज के इसमें हम कुछ क्वेश्चन आंसर, इसमें तो मिथ्स में बहुत सारे कुछ कवर हो चुके हैं, लेकिन आज वापस थोड़ा उसको रिवाइज करेंगे। एंड आप में भी किसी को भी एक क्वेश्चन पहले हम जो ग्रुप में आया था, एक क्वेश्चन लो शुगर के बारे में पूछ रहे थे। तो लो शुगर में भी आ, पहले ये देखना है कि वास्तव में वो लो शुगर है कि नहीं, क्योंकि किसी किसी को ना 80 शुगर होता है तो भी समझते हैं कि वो लो शुगर है, 90 है तो भी समझते हैं वो लो शुगर है, लेकिन वो लो शुगर की कैटेगरी में नहीं आता है। लो शुगर मतलब 70 से नीचे, 70 से नीचे अगर जा रहा है, एंड वो भी ऐसा नहीं कि एक बार अभी अभी दो दिन पहले एक यंग एक ये आई थी एक बहन, ट्वेंटी इयर्स, एटीन इयर्स की है, वो दो दिन से खाना नहीं खा रही थी, तो चेक करा के फिर हॉस्पिटल लेके जाना पड़ा, फिर उसको बेहोश हो गई थी। शुगर चेक किया तो 46 था, उसको शुगर नहीं है, लेकिन वो दो दिन से खाना नहीं खा रही थी तो इसीलिए शुगर डाउन गया है। तो वो बीमारी नहीं है, वो वहाँ पर आपने एनर्जी नहीं दिया बॉडी को, इसीलिए लो शुगर में गई।
तो ये एक normal variety of low sugar होता है। दूसरे होते हैं अगर पेशेंट डायबिटिक है और इंसुलिन या दवाइयों पर है और उस दवाई लेने के बाद उन्होंने खाना नहीं खाया प्रॉपरली, जितना रेगुलर खाना है उतना नहीं खाया है, कम खाया है या ना खाया है, तो लो शुगर में जाता है। तो ये कट ऑफ मार्क है, अगर 70 से नीचे जा रहा है तभी आपका लो शुगर माना जाता है, ये पहली पॉइंट। एंड सेकेंड पॉइंट, उसका कारण पहले हमको ढूंढना पड़ेगा कि वो प्रॉपर इनटेक नहीं है उसके कारण हो रहा है, या फिर शुगर के मेडिसिन पर है और उसमें डोज एडजस्ट करना पड़ेगा। या तीसरा एक वैरायटी होता है जो पैंक्रियास रिलेटेड प्रॉब्लम है, मतलब पैंक्रियास का शुगर के रिलेटेड नहीं है, पैंक्रियास का एक गांठ होता है जहां उस गांठ से इंसुलिन हार्मोन की ज़्यादा उत्पत्ति होती है, तो उसकी वो तो बहुत रेयर है, इतना कॉमन नहीं है, लेकिन अगर हमने नॉर्मल चीज़ों को रूल आउट कर दिया तो वो तीसरा जो है उसको भी ध्यान में रखना पड़ेगा अगर पेशेंट बार बार लो शुगर में जा रहा है तो। तो पहली मिथ क्या होती है कि बहुत सारे लोग पूछते हैं कि हम, जैसा ये ये पॉइंट डिस्कस हुआ था कि हमारे घर में किसी को भी शुगर नहीं है तो हमें कैसे हो गया, तो हमने इसका जवाब क्या देखा था क्लासेस में? हाँ, स्ट्रेस। आज के ज़माने में स्ट्रेस का बहुत ज़्यादा मेजर फैक्टर निकला है। और खान पान, हमारा लाइफस्टाइल, हमारा प्रॉपर डाइट नहीं है, ज़्यादा फास्ट फूड्स पे जा रहे और उसको हजम नहीं है, मतलब एक्सरसाइज नहीं कर रहे, तो ये सब टॉक्सिन्स के रूप में कन्वर्ट हो जाते हैं, फिर इंसुलिन काम करना बंद हो जाता है और Diabetes चालू हो जाता है। नेक्स्ट है, हाँ, नेक्स्ट क्या पूछते हैं कि आ, मैं बहुत ज़्यादा स्वीट्स खाती हूँ या खाता हूँ, इसीलिए मुझे डर है कि मुझे शुगर हो जाएगी। तो ऐसा नहीं है कि आप स्वीट्स ज़्यादा खाते हो तो शुगर हो जाएगा, या आप स्वीट्स नहीं खाते हो फिर भी शुगर हो गया। स्वीट खाने ना खाने का, शुगर होने ना होने का कोई लेना देना नहीं है। आप जैसे इसका जैसे बेसिक रूल जो बताया था कल के सेशन में भी, जो हम खा रहे अगर हम उसको डाइजेस्ट कर रहे, मतलब उसको बर्न आउट कर रहे, आप जितना भी स्वीट्स खाओ, जितना भी आम खाओ, कुछ होने वाला नहीं है। लेकिन आप इनटेक जो है उसको नहीं पचा रहे, उसको डाइजेस्ट नहीं कर रहे हो, तो आप एक चम्मच का शुगर भी लेंगे तो भी हो सकता है। हम्म नहीं नहीं, ऐसा ज़रूरी नहीं है कि बच्चे को, अगर भाई जी का क्वेश्चन है अगर माँ बाप दोनों को है तो बच्चे को भी अगर होगा क्या, तो इसमें अगेन जीन्स है उस बच्चे में तो डेफिनेटली जीन है शुगर Diabetes प्रोड्यूस करने का, लेकिन वो जीन जो है उसको ट्रिगर कौन कर रहा है, उसको स्टिमुलेट कौन कर रहा है, हमारा लाइफस्टाइल।
हमारा लाइफस्टाइल ठीक नहीं है तो वो ट्रिगर अर्ली एज में हो जाएगा। अगर ट्रिगर को हमने अवॉइड किया तो आप सिक्सटी सेवेंटी तक भी पहुंचेंगे तो आपको शुगर नहीं आएगा। तो ये ट्रिगर के ऊपर है, कौन जाके उसको जीन जीन तो रहता है, लेकिन ज़रूरी नहीं है कि वो जीन एक्टिवेट होना है। जीन तभी एक्टिवेट होगा जब आपका लाइफस्टाइल से खराबी, मतलब जो भी टॉक्सिन्स प्रोड्यूस होते हैं वो टॉक्सिन जाके वो जीन को स्टिमुलेट करता है। अदरवाइज ज़रूरी नहीं है कि हर हर डायबिटिक पेरेंट्स के बच्चों को शुगर होना है, ऐसा कुछ नहीं है। नेक्स्ट है कि आ, कुछ लोगों का ये भी होता है कि आज अभी हमको Diabetes की ये हो गई है तो फिर मुझे अभी स्वीट्स नहीं खानी है, मतलब बहुत कर, बहुत कुछ रेस्ट्रिक्शंस में रहना है। तो ये डर भी रहता है बहुत सारे लोगों को, क्योंकि किसी किसी को ना बहुत पसंद होता है वैरायटीज़ में रहने में, लेकिन ऐसा भी नहीं है। अगेन स्टार्टिंग स्टेज में रेस्ट्रिक्शंस डालते हैं जब आपका समझ लीजिए आज के दिन में आपका शुगर डायग्नोस हुआ और डायग्नोस के टाइम पर आपका शुगर 300-400 में है, तो स्टार्टिंग स्टेज में हम रेस्ट्रिक्शंस डालते हैं कि आपको अवॉइड करना है, जैसे कि हाई कार्ब्स फूड्स, कल भी देखा ना हमने, बनाना हो गया, चीकू हो गया, आम हो गया, स्वीट्स, डायरेक्ट शुगर्स वाले स्वीट्स हो गए, ये सब चीज़ें स्टार्टिंग स्टेज में अवॉइड करते हैं। जैसे जैसे शुगर कंट्रोल में आता जाएगा, जैसे जैसे आपका एक्सरसाइज प्रॉपरली बढ़ता जाएगा, देन हम एक एक चीज़ को ऐड करते हैं। एक एक फ्रूट पहले नेचुरल इसको ऐड करते हैं, फिर जो भी स्वीट्स है ये ओकेशनली ऐड करते हैं, जैसे कि महीने में एक बार हो गया ऐसे। तो ज़रूरी नहीं है कि जिसको Diabetes हो गया वो कभी जीवन में वापस स्वीट्स नहीं खाएंगे, ऐसा कुछ नहीं है। स्टार्टिंग स्टेज में अगर उनका ऑलरेडी शुगर्स 300-400 है तो उस समय हम मना करते, क्योंकि अंदर जो जमा हुआ शुगर है उसको पहले खाली करना है, ताकि हम फ्रेश जो दे रहे वो जो हमारा इंसुलिन है वो जो प्रॉपरली उसका उसका काम में आ जाए, देन वो जो भी हम खाते वो सेल्स के अंदर जाता है। क्योंकि जब 300-400 शुगर है उस समय इंसुलिन प्रॉपरली काम नहीं कर रहा है, तो आप उसके ऊपर और उसको बोल रहे हो कि आप काम करो, मतलब हम फ्रूट्स दे रहे या कुछ भी हाई शुगर आइटम्स दे रहे, मतलब हम उसको बोल रहे कि आप एक्स्ट्रा काम करो, ऑलरेडी वो थक गया है, काम नहीं कर रहा है, ऑन टॉप ऑफ दैट आप बोल रहे हो कि काम करो, तो करेगा ही नहीं और बिगड़ता जाता है। तो इसीलिए स्टार्टिंग स्टेज में रिस्ट्रिक्शन ज़्यादा होता है। हाँ, और।
तो कुछ लोग सोचते हैं कि अभी हमें Diabetes हो गया तो हम एक्सरसाइज नहीं कर सकते, ऐसा भी नहीं है। एक्सरसाइज तो करना ही है, लेकिन उसके साथ साथ प्रिकॉशंस लेना है। कल भी हमने देखा है, जैसे एक्सरसाइज के पहले आप अपना शुगर चेक करो, शुगर डाउन तो नहीं है, अगर डाउन में है तो कुछ खा लेना, फिर एक्सरसाइज में जाना है, हल्का सा कुछ लेके फिर एक्सरसाइज में जाना है। अगर नॉर्मल है या ज़्यादा है तो कुछ लेने की ज़रूरत नहीं है। एंड डायबिटिक पेशेंट्स को जैसे लंबे समय में शुगर है तो उनमें ना एक कॉम्प्लिकेशन हो सकता है, पाँव के नसों में आ, आ, जो नर्व्स होते हैं वो वीक हो जाते हैं, उसको हम डायबिटिक न्यूरोपैथी बोलते हैं। तो उसके कारण क्या होता है, इनिशियल स्टेजेस में पेशेंट को जलन की सेंसेशन, चुभने की सेंसेशन, ये सब स्टार्टिंग स्टेज Diabetes जो नर्व्स पर इफेक्ट करता है। आगे जाते वो क्या और भी कंट्रोल में नहीं है शुगर, तो नेक्स्ट स्टेज होता है वो नम्ब हो जाता है, मतलब सुन पड़ जाता है। जैसे कि उनको लगता है कि वो कॉटन के ऊपर चल रहे हैं, कॉटन के हाँ रुई के ऊपर चल रहे ऐसा लगता है, मतलब उनको फील ही नहीं होता है कि वो धरती पे पाँव रखा है। उससे क्या होता है, बैलेंस बिगड़ जाता है प्रॉपरली। जब मुझे लगता नहीं कि मैं कहाँ पाँव रख रहा हूँ तो बैलेंस गड़बड़ हो जाता है। देन और एक चीज़ होता है, जो भी अगर उनको चोट लगता है ना, सेंसेशन ना होने के कारण घाव रहता है, और वो घाव चेक नहीं करते क्योंकि पेन नहीं है, पता नहीं चलता है, वो घाव बढ़ता जाता है। तो ये एक बहुत कॉमन प्रॉब्लम हम देखते हैं। अभी हमारे पास ललिता सिस्टर भी है, वो इसमें स्पेशलिस्ट है, मतलब फुट केयर में हमारे सारे डायबिटिक पेशेंट्स का फुट केयर वही देखते हैं, वो भी अभी कुछ समय के बाद आपसे मिलेंगे। तो ये एक है। नेक्स्ट है, आ, कुछ लोग बोलते हैं कि अभी तो मेरा बॉर्डर लाइन Diabetes है, मुझे अभी कुछ चिंता करने की ज़रूरत नहीं है, Diabetes जब आएगा तब देखा जाएगा। ऐसा नहीं है। डाय-, प्री Diabetes, इसको प्री Diabetes कहते हैं। प्री Diabetes स्टेज में अगर आप अलर्ट हो जाएंगे तो आप जीवन भर शुगर को रोक सकते हैं अपने जीवन में आने से। तो प्री Diabetes का भी कल हमने क्राइटेरिया देखा था, अगर फास्टिंग शुगर 100 से 126 के अंदर है और अगर आपका खाने के बाद वाला शुगर 140 से 200 के बीच में है, रैंडम शुगर लेस देन 200 है लेकिन मोर देन 140 है, तो ये सब हमारे प्री Diabetes के लक्षण हैं, आ, मतलब टेस्ट के रूप में। वैसे प्री Diabetes में कुछ ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को सिम्टम्स होते नहीं है, लेकिन एक चीज़ ध्यान में रखने वाली चीज़ बहुत सारे लोगों को पता नहीं है, प्री Diabetes स्टेज में सिम्टम जो होता है वो ये है, जैसे कि एक तो आपने, आपको तो ये रिस्क के बारे में पता चल गया कि पेरेंट्स में है या मेरा लाइफस्टाइल में स्ट्रेस ज़्यादा है, तो ये सब रिस्क फैक्टर्स है जो Diabetes आने का चांसेस है। उसके साथ साथ मेरा एक सिम्टम ऐसा आ सकता है, ऐसा नहीं कि सभी को ये सिम्टम आएगा। इसमें क्या होता है, सुबह सपोज उन्होंने, कोई व्यक्ति ने नाश्ता किया, फिर दोपहर में वन ओ क्लॉक के अराउंड उनका लंच टाइम होता है। ये जो ट्वेल्व ओ क्लॉक का टाइम होता है ना, लंच के जस्ट बिफोर एक घंटा, उस समय उनको बहुत ज़्यादा भूख लगेगा, मतलब अनकंट्रोल भूख लगेगा, नहीं तो फिर पसीना छूटना, जैसे कि जैसे एक पेशेंट लो शुगर का जो एक्सपीरियंस करता है ना, उस तरह की सिम्टम्स वो एक्सपीरियंस करते हैं। And that is the first indication of pre diabetes. ऐसा क्यों हो रहा है उन उन लोगों में? प्री Diabetes में, प्री Diabetes क्या चीज़ है, वहां पर इंसुलिन काम करना बंद कर दिया, मतलब प्रॉपरली काम नहीं कर रहा है। उसके पहले के स्टेज में क्या होता है, जैसे जैसे हमने कल देखा है, जितना जितना कार्ब कंटेंट, कार्बोहाइड्रेट्स हम ज़्यादा दे रहे और इंसुलिन काम करना धीरे धीरे बंद हो रहा है, है ना, स्टार्टिंग स्टेज में। उस समय पैंक्रियास क्या करता है, और इंसुलिन प्रोड्यूस करना चालू करता है ताकि हम शुगर को लेवल में लेके आ जाए। तो ये और प्रोड्यूस करने में क्या होता है, इंसुलिन लेवल्स की बढ़ रही है, है ना। जब इंसुलिन लेवल्स की बढ़ जाती है, जैसे कि सुबह मैंने नाश्ता किया आठ बजे, साढ़े आठ बजे, फिर ऑलरेडी मैं प्री डायबिटिक रेंज में हूँ, तो मेरा जितना खाने के टाइम पर मेरा जितना इंसुलिन प्रोड्यूस हुआ वो प्रॉपरली काम नहीं किया, तो पैंक्रियास क्या किया, और एक्स्ट्रा इंसुलिन प्रोड्यूस किया, तो अभी जितना खाना है उससे ज़्यादा इंसुलिन बन गया शरीर में, है ना। वो कर रहा है, ट्राई कर रहा है कि ज़्यादा से ज़्यादा प्रोड्यूस करूं और शुगर को नॉर्मल में लेके जाऊं। तो ऐसा करते करते बिफोर लंच तक इंसुलिन की लेवल ज़्यादा है और ग्लूकोज की लेवल नीचे में है, तो इसीलिए उस समय पे वो व्यक्ति को वो लो शुगर जैसे सिम्टम्स आते हैं। तो ये one of the indication for pre diabetes. ऐसा कभी किसी को होता है तो आपको जाके डॉक्टर के पास संपर्क करना है, ताकि इसके लिए और प्री Diabetes के लिए एक और अलग सा टेस्ट होता है, उसको हम ग्लूकोज टॉलरेंस टेस्ट बोलते हैं। तो अगर कोई व्यक्ति जानना चाहते हैं कि मुझे शुगर है या नहीं है या फिर मैं प्री Diabetes में हूँ, तो उसके लिए ये टेस्ट है ग्लूकोज टॉलरेंस टेस्ट। इसमें क्या करते हैं, फास्टिंग में आपको लैब में जाना है और वहां पर ग्लूकोज का पानी दिया जाता है, वो कैलकुलेटेड है, मतलब जो एक व्यक्ति को जितना नॉर्मल शरीर पचा सकता है 75 ग्राम्स ग्लूकोज का पाउडर वो लोग पानी में भिगो के देते हैं। तो वो लेने के बाद वन आवर एंड टू आवर्स में वापस शुगर चेक करते। अगर उसमें जैसे हमने रेंज देखा है 140 से 200 के बीच में दो घंटे के बाद का शुगर है, तो मतलब आपका प्री Diabetes रेंज में है।
क्योंकि खाने नॉर्मल नाश्ते में क्या होता है, एक दिन हम थोड़ा खाते, एक दिन हम ज़्यादा खाते, तो वो प्रॉपर हमारा पता नहीं चलता है कि मैं प्री डायबिटीज़ में हूँ या नहीं हूँ। लेकिन ये जो ग्लूकोज कॉन्सेंट्रेशन जो बनाया हुआ है वो रिसर्च करके बनाया हुआ है, तो जब हम वो लेंगे उसके हिसाब से जो रिजल्ट निकलेगा वो प्रॉपर बॉडी का टॉलरेंस लेवल बताता है। तो ये एक टेस्ट है जो आप जांच करवा सकते हैं। तो आ, कल भी हमने एक एग्जाम्पल देखा, बहुत सारे लोग सोचते हैं एक बार मैंने दवाई चालू कर दिया तो जीवन भर लेना ही पड़ेगा एंड अदरवाइज मेरा कुछ नहीं होने वाला नहीं है। ऐसा नहीं है। हमने कई सारे एग्जाम्पल्स इन दो दिनों में बताया है। जो बहुत एज्ड है वो भी रिटर्न वापस नॉर्मल में आ गए थे, जो बहुत यंग है उनका कुछ हो नहीं रहा था। तो इट ऑल डिपेंड्स हमारा लाइफस्टाइल में कितना उसको प्रॉपरली डॉक्टर का एडवाइस फॉलो कर रही हूँ, उसके ऊपर डिपेंड करता है। और Diabetes पेशेंट्स को शुगर नहीं, सॉरी फ्रूट्स नहीं खाना है, ये भी एक बहुत बड़ा मिथ है। ये ओनली स्टार्टिंग स्टेज में रेस्ट्रिक्शंस है, जैसे जैसे कंट्रोल में आता जाएगा वैसे वैसे हम फ्रूट्स को इंट्रोड्यूस करते हैं। वैसे भी अगर स्टार्टिंग स्टेज में भी ना हम कुछ कुछ फ्रूट्स अगर पेशेंट को बहुत पसंद है फ्रूट खाना, तो बहुत ही लाइट फ्रूट्स जैसे कि एप्पल हो गया, ऐसे कुछ चीज़ें एक पीस या दो पीस ऐसे अलाउ करते हैं, ऐसे नहीं कि पूरा ही बंद करते हैं। Diabetes कुछ सीरियस नहीं है, मतलब बहुत सारे लोग लाइट लेते हैं, बहुत सारे लोग इसको बहुत लाइट लेते हैं। मतलब जिनको Diabetes कंफर्म हो गया है और शुगर 200-300 से ऊपर जा रहा है कंटिन्यूअसली, फिर भी उनको सिम्टम्स कुछ नहीं होता है, है ना, कहीं दर्द नहीं होता है, कुछ भी नहीं होता है, इसीलिए वो बहुत ही लाइट लेते हैं। हाँ, ये ये ऐसे ही डराते हैं डॉक्टर्स लोग, ऐसे ही डराते हैं, इससे कुछ होने वाला नहीं है, ऐसे सोचते हैं। लेकिन क्या होता है, Diabetes को साइलेंट किलर बोलते हैं, क्योंकि वो अंदर ही अंदर हर एक ऑर्गन को जाके अफेक्ट करना चालू कर देता है। इसमें मेन तीन ऑर्गन्स हैं ऐसा जो अफेक्ट करता है। एक्चुअली हमने कॉम्प्लिकेशन इस सीरीज में नहीं ले पाए क्योंकि टाइम की कमी थी, तो इसमें मैं बहुत ही ब्रीफली बता दूंगी। तीन ऑर्गन्स जो Diabetes से फर्स्ट इफेक्ट होने वाले हैं, एक है आंख, दूसरा किडनी, तीसरा पाँव। तो ये तीन चीज़ें आपको अगर शुगर है तो आपको ईयरली वंस चेकअप करवाना ही है। अगर उसमें कुछ निकला प्रॉब्लम तो एटलीस्ट थ्री मंथ्स टू सिक्स मंथ्स उसका फॉलोअप करते रहना है। आंख में ऐसा नहीं कि चश्मा है या नहीं है वो वाला टेस्ट नहीं है। आंख में जो अंदर का एक लेयर होता है उसको हम रेटिना बोलते हैं, वो रेटिना को जाके अफेक्ट करता है एंड वो रेटिना के कारण ही हम देख पाते हैं।
अगर वो इफेक्ट हुआ तो पहले धुंधला धुंधला दिखेगा, नहीं तो फिर आंखों के सामने काले दाग जैसे दिखेंगे। ये सब मतलब अंदर रेटिना का ये सिम्टम्स भी कब आएंगे? जब वो damage moderate to severe stage में जाता है तब सिम्टम्स आते। माइल्ड स्टेज में कोई सिम्टम नहीं होता है। और एक बार जो रेटिना का स्पेशली एक बार जो इफेक्ट चालू हुआ उसको हम सिर्फ रोक सकते हैं, वापस लेके नहीं आ सकते, आप कुछ भी कर लो। तो इसीलिए eye checkup is very very important in diabetic patients. जब हम पूछते हैं कि आपकी आंख की जांच हो गई तो बोलते हैं हाँ आंख की जांच हो गई। फिर हम और डीप में पूछते हैं तो बोले हाँ हमारे चश्मा का तो नंबर कुछ नहीं है। लेकिन वो नहीं है आंख की चेकअप। आंख की चेकअप होती है रेटिना का, ये आपको खास जाके चेक करना ही है। वो अभी तक नहीं, आई ट्रांसप्लांटेशन अभी तक नहीं आया है। <laughs> और किडनी का स्टार्टिंग स्टेज में क्या होता है, यूरिन में प्रोटीन लीकेज का फर्स्ट साइन होता है। तो डॉक्टर्स यूजुअली जो डायबिटिक पेशेंट्स है उनका प्रोटीन लीकेज कुछ है क्या, किस स्टेज में है लीकेज, अगर वो ज़्यादा लीक होता जाएगा तो पाँव में सूजन आ जाना, ये सब सिम्टम्स स्टार्ट हो जाते हैं। फिर पाँव का जो थर्ड ऑर्गन है हमारे पाँव के नसों का, तो पाँव में भी एक होता है नर्व्स का जो उस इफेक्ट होता है तो फिर बर्निंग सेंसेशन ये सब आते हैं और घाव हील नहीं होता है। और दूसरा ब्लड सप्लाई, पाँव का जो ब्लड सप्लाई है वो भी इफेक्ट करता है। तो जब ब्लड सप्लाई नहीं होता है और, और घाव है तो क्या होता है, वो हील नहीं होता है, क्योंकि ब्लड सप्लाई बहुत इंपॉर्टेंट है हीलिंग के लिए। तो मल्टीपल रीजन से वो वुंड हीलिंग में डिले हो जाता है। आ, पूरा diabetes patient, next myth है कि डायबिटिक पेशेंट्स को पूरा ही मतलब अनाज बंद करना है, ये भी मिथ है, ऐसा कुछ भी नहीं है। पोर्शन, कितना पोर्शन में हम ले रहे वो मायने रखता है। एंड नेक्स्ट है कि अगर uh, कोई बहुत ही ओवरवेट है या ओबीज है उनको शुगर डेफिनेटली होगा, ऐसा भी नहीं है। अगेन मैंने जो कहा कि जीन्स भी एक फैक्टर होता है। ये जो ओवरवेट और ओबेसिटी लीडिंग टू Diabetes जो है यूजुअली फॉरेन कंट्रीज में होता है, लेकिन इंडिया में ना लीन Diabetes बोलते हैं हम, मतलब देखने में बहुत पतले होते हैं लेकिन उनको Diabetes हो जाता है। तो इसका रीज़न क्या है, एक फैट डिपोजिशन में भी दो वैरायटीज होते हैं। एक होता है जो हमारे स्किन के अंदर, स्किन के नीचे जो डिपॉजिट होता है वो सबक्यूटेनियस फैट बोलते हैं हम, वो इतना हानिकारक नहीं है। लेकिन जो हमारे अंदर ऑर्गन्स है ना, पेट के स्पेशली, वो ऑर्गन्स के अंदर अंदर जो फैट डिपॉजिट हो रहा है, जैसे कि लिवर में हो गया, तो ये जो हम विजरल ओबेसिटी बोलते हैं वो इंडियंस में ज़्यादा है और वो विजरल ओबेसिटी ज़्यादा नुकसानकारक है, वो टॉक्सिन्स को ज़्यादा प्रोड्यूस करता है। तो इसीलिए बाहर देखने में भले पतले हैं लेकिन अंदर का जो बैड कोलेस्ट्रॉल है, बैड डिपोजिशन है, उसके कारण हो रहा है।
वो जब हमारा जो भी खान पान है वो प्रॉपरली डाइजेस्ट नहीं कर रहे तो वो जाके फैट के रूप में डिपॉजिट हो जाता है। एक्स्ट्रा जो भी ग्लूकोज है जो यूज नहीं हो रहा है वो जाके फैट के रूप में डिपॉजिट होता जाता है। नहीं, यूज तब हो, यूज तो होता है जब आप फास्टिंग में होते हैं तब यूज होता है, लेकिन फास्टिंग भी आप पूरा तो नहीं कर पाएंगे, एक दिन करेंगे, मैक्स टू मैक्स दो दिन करेंगे। उसके साथ साथ आप कितना ले रहे हो, एवरीथिंग इज बैलेंस, कितना ले रही हूँ और कितना उसको यूज कर रही हूँ। एक्सरसाइज से उसको बर्न आउट कर सकते हैं, उसको पचा सकते हैं। अगर नहीं कर रहे, ओनली इनटेक में ही है, तो फिर नहीं होगा, यूज नहीं होगा वो। एंड पीपल सोचते, पीपल हाँ, हर एक मतलब uh, ये भी बहुत सारे हमारे पेशेंट्स से हम सुनते हैं कि जैसे ही Diabetes डायग्नोस हो जाता है ना, तो वो पूछते हैं कि हमने तो देखा कि हमारे रिलेटिव को किडनी फेल हो गया, डायलिसिस में चले गए, मुझे तो डर है कि मेरा भी किडनी चला जाएगा। ऐसा कुछ भी नहीं है। अगर आप प्रॉपरली, क्योंकि बहुत सारे लोग ये भी बोलते हैं कि टैबलेट्स लेने से मेरी किडनी खराब हो जाएगी इसलिए मैं टैबलेट्स नहीं लूंगी, लेकिन वो ये नहीं समझते हैं कि हाई शुगर से ज्यादा नुकसानकारक है किडनी के ऊपर, टैबलेट से नुकसानकारक नहीं है। कुछ कुछ ऐसे होते हैं जो बाकी बीमारियों के लिए, कुछ और बीमारियों के लिए जो मेडिसिन यूज किया जाता है उससे किडनी के ऊपर असर होता है। लेकिन लोगों में ये एक मिथ है कि हर एक एलोपैथी टैबलेट जाके किडनी पे असर करता है, ये गलत है। कुछ ही ऐसे मेडिसिन है जो किडनी को नुकसानकारक होते हैं, जैसे कि पेन किलर्स। अगर आप ज्यादा पेन किलर्स ले रहे हो तो डेफिनेटली कुछ समय के बाद आपका किडनी खराब हो जाएगा। कुछ कीमोथेरेपी कैंसर के पेशेंट्स को जो देते हैं उसमें कुछ ऐसे कुछ वेराइटीज है जो जाके नुकसान करते हैं। तो ऐसा नहीं कि हर एक मेडिसिन एलोपैथी में जाके किडनी में नुकसान करता है, ये गलत है। तो उस मिसकंसेप्शन के कारण कुछ भी टैबलेट नहीं लेते, ये भी नहीं लेते हैं, Diabetes का भी नहीं लेते हैं। तो उससे क्या हो गया, शुगर बढ़ता ही जाएगा। बढ़, बढ़ जब शुगर ज्यादा लंबा समय बढ़ा हुआ रहता है तो वो जाके किडनी को खराब करता है। फिर उस समय आते हैं हमारे पास, फिर हम दवाई चालू करते हैं, तब बोलते हैं कि आ, हमने दवाई लिया फिर भी हमारा किडनी फेल हो गया। लेकिन ये नहीं सोचते कि आप किस टाइम पे आए दवाई लेने के लिए। ऑलरेडी जो खराब स्टेज में है उस स्टेज में आके आप ट्राई कर रहे हो और आप रिजल्ट चाहते हो, कैसे होगा? तो ये सब मायने रखते हैं कि आपका किडनी फेल्यूर में जाने के लिए क्या-क्या कारण है।
और कुछ लोग ये भी पूछते हैं कि अभी Diabetes हो गया तो हम स्पोर्ट्स में पार्टिसिपेट नहीं कर सकते, कुछ एग्रेसिव वाला एक्टिविटीज़ नहीं कर सकते, ऐसा भी कुछ नहीं। Diabetes patient is equal to normal person, कोई नहीं है, मतलब कोई एक्स्ट्रा उनको ये चीज़ नहीं है, सिर्फ आपका लाइफस्टाइल को आपको प्रॉपरली उसको अरेंज करना है बस। ऐसे हमारे बहुत ही सारे आ, हमारे इंडिया में भी ऐसे बहुत सारे लोग हैं जो टाइप वन है। Type one most difficult diabetes है, क्यों वो थोड़ा भी इधर उधर खा लेते हैं तो उनका शुगर बढ़ जाता है। तो इंसुलिन उनको दिया जाता है, उनको तो चारों टाइम इंसुलिन रहता है, लेकिन इंसुलिन चारों टाइम लेते हुए भी क्योंकि खुद का इंसुलिन बॉडी में ना होने के कारण थोड़ा भी अगर एक्स्ट्रा एक स्नैक ले लिया तो शुगर बढ़ जाता है। तो type one is most difficult diabetes to control. लेकिन टाइप वन Diabetes के साथ रहते हुए हमारे देश में भी इतने सारे लोग हैं जो बहुत फेमस है। और इवन हमारे देश के लोग अगर हम देखा जाए तो आ, फिल्म एक्टर्स में कमल हासन को बहुत सारे लोग जानते होंगे जो साउथ इंडियन के फेमस एक्टर हैं। और नॉर्थ में Sonam Kapoor, she is also very very good actress and उनको भी टाइप वन Diabetes, लेकिन पता भी नहीं चलता कि उन लोगों को वो बीमारी है, मतलब इतना एक्टिव रहते हैं, आप अपने फील्ड में एक्टिव रहते हैं। और पाकिस्तान के बॉलर जो है वसीम अकरम, उनको भी टाइप वन Diabetes है, वो स्पोर्ट्स खेलते हैं। ऐसे और भी अदर स्पोर्ट्स में भी बहुत सारे हैं जो फॉरेन कंट्रीज वाले हैं। तो ऐसा ऐसा कुछ नहीं है कि Diabetes है तो आप कुछ नहीं कर पाएंगे। और Diabetes लोगों को ज़्यादा बीमारियां आ जाती है, ये भी ऐसा कुछ नहीं है। अगर आपका शुगर कंट्रोल में नहीं है तो definitely yes you are prone for infections. Sugar control में नहीं है तो आपका इम्यून सिस्टम डाउन जाता जाएगा। अगर शुगर कंट्रोल में है तो आपका इम्यून सिस्टम ठीक रहेगा। और कुछ लोग सोचते कि अरे इसको Diabetes हो गया मुझे भी हो जाएगा, मतलब साथ में रहने से। ऐसा नहीं है, <laughs> Diabetes कंटेजियस नहीं है। <laughs> इसीलिए Diabetes को नॉन कम्युनिकेबल डिजीज बोलते हैं। एक है कम्युनिकेबल डिजीज, मतलब जैसे कोविड है, खांसी करेंगे, टीबी हो गया, तो ये सब कम्युनिकेबल डिजीजेस हैं। हमारे छींक से या खांसी से ट्रांसमिट होने वाले डिजीजेस को कम्युनिकेबल डिजीज बोलते हैं। लेकिन ये बीपी, शुगर, कोलेस्ट्रॉल, ये सब नॉन कम्युनिकेबल डिजीजेस में आते हैं। इससे साथ में रहने से कुछ लगेगा नहीं।
आ, तो ये भी एक वहम है, जब हम किसी पेशेंट को बहुत ज़्यादा शुगर है, मतलब रिसेंटली डायग्नोस हुआ और बहुत ज़्यादा शुगर है, टैबलेट सब बंद कर चुके हैं और उनको इनका उनको हम थोड़े समय के लिए इंसुलिन चालू करते हैं ताकि वो जल्दी ठीक हो जाए और ज़्यादा उसका नुकसानकारक इफेक्ट्स जो है वो शरीर पर न पड़े। तो स्टार्टिंग स्टेज में मे बी टू थ्री वीक्स के लिए हम इंसुलिन पर रखते हैं, लेकिन इंसुलिन के बारे में इतना कुछ सुन चुके होते हैं तो इसीलिए सोचते कि अरे मेरे पास मतलब मुझे इंसुलिन चालू किया मतलब मेरा फाइनल स्टेज में चला गया। ये बहुत बड़ा मिथ है, हाँ बहुत बड़ा भ्रांति है, ये सच नहीं है। वो एक्चुअली डॉक्टर आपको एक्सप्लेन करते हैं, जब कोई भी चीज़ स्टार्ट करते हैं ना, वो एक्सप्लेन करते हैं कि ये कुछ समय के लिए ही चलेगा, वापस आप टैबलेट्स पे आ जाएंगे। कभी कभी टैबलेट्स के साथ हमको देना पड़ेगा। लेकिन जब क्रॉनिक Diabetes है, जैसे कि लंबे समय से प्रॉपर टैबलेट्स नहीं ले रहे, खान पान का कुछ परहेज नहीं है, शुगर अनकंट्रोल्ड ही है, तो पैंक्रियास तो काम करना बंद कर देंगे, इंसुलिन प्रोड्यूस करना भी बंद कर देते हैं, पूरा डिस्ट्रॉय हो जाता है। उस समय इंसुलिन परमानेंट होता है। उस समय भी सीरियस स्टेज नहीं कहेंगे, लेकिन अगर आप उस समय भी सतर्क रहेंगे, प्रॉपर अपना लाइफस्टाइल को चेंज करेंगे, तो उस समय भी कॉम्प्लिकेशंस से बच सकते हैं। लेकिन ऐसा नहीं कि हर समय इंसुलिन लिया तो सीरियस है। लाइफस्टाइल, इफ आपका लाइफस्टाइल ठीक है, इट इज़ रिवर्सिबल। नेक्स्ट है कि Diabetes को हम प्रिवेंट कर सकते हैं क्या, ये कल भी हमने देखा है, है ना। तो हमारा जो भी एक्सरसाइज है या रिस्क फैक्टर्स, जो हमने एक रिस्क फैक्टर्स का स्कोर देखा ना, इंडियन Diabetes रिस्क स्कोर, जिसमें हमारा एज का स्कोर देखा है, फिजिकल एक्टिविटी का स्कोर, वेस्ट सरकमफ्रेंस का स्कोर, ये सब स्कोर मिला के मैं कुछ रिस्क फैक्टर में हूँ क्या, मेरा रिस्क फैक्टर कितना है। जब रिस्क फैक्टर पता चल जाता है तो अलर्ट हो जाएंगे, ठीक है मुझे ऐसे ऐसे हम मेरे अपने लाइफस्टाइल को चेंज करना है, ताकि उस स्टेज में अगर आपने एक्शन लिया तो प्रिवेंट कर सकते हैं, Diabetes नहीं आएगी। हाँ वही न्यूरोपैथी अभी जो मैंने बताया, हाँ हो सकती है, लेकिन वो ऑलरेडी डायबिटिक है। <laughs> तो पाँव की जलन ओनली Diabetes में होता है ऐसा नहीं है, वो वन ऑफ द सिम्टम है Diabetes का। वैसे बी ट्वेल्व डेफिशिएंसी में भी पाँव में जलन होती है, तो बहुत सारे कारण हो सकते हैं।
और सभी प्रकार के Diabetes एक जैसा है, ये भी गलत है, क्योंकि हमने देखा टाइप वन Diabetes जिसमें इंसुलिन प्रोड्यूस ही नहीं होता है तो उनको लाइफ लॉन्ग इंसुलिन पर ही रहना है। टाइप टू Diabetes जिनको इंसुलिन तो प्रोड्यूस होता है लेकिन कुछ हद तक ही काम करता है तो उनको टैबलेट्स देना पड़ेगा। तो अलग अलग Diabetes है, जेस्टेशनल प्रेगनेंसी वाला Diabetes, अलग अलग Diabetes में अलग अलग ट्रीटमेंट है। और टाइप वन Diabetes सिर्फ यंग में आएगा ऐसा नहीं है। हाँ, अभी एक और एक इसके है जिसको हम लाडा बोलते हैं, latent autoimmune diabetes in adults, मतलब जैसे टाइप वन का है तत्व, आ, मतलब इंसुलिन ना प्रोड्यूस होना, वैसे ही थर्टी इयर्स के अराउंड वो चालू होता है। सेम टू सेम जैसे टाइप वन बच्चों में चालू होता है ना, उसी प्रकार का टाइप वन थर्टी इयर्स में चालू होता है, उसको लाडा बोलते हैं। तो ये भी काफ़ी केसेस अभी बढ़ने लगे हैं, हम देखने लगे हैं। And type two diabetes only elderly को होंगे या ओनली बुजुर्ग को होंगे ऐसा नहीं है, बच्चों में भी, यंग अडल्ट्स में भी अभी चालू हो गया है। और uh, कि only type one diabetes patients को इंसुलिन की ज़रूरत है ऐसा नहीं है, टाइप टू Diabetes वालों को भी लॉन्ग टर्म में जाके इंसुलिन की ज़रूरत पड़ सकती है। सभी डायबिटिक पेशेंट्स को एक जैसा ट्रीटमेंट नहीं होता है, अलग-अलग होता है। हाँ। तो शुगर फ्री ये भी बहुत इंपॉर्टेंट है, क्योंकि बहुत सारे लोग पूछते हैं कि शुगर फ्री का आ, मतलब शुगर फ्री ले सकते हैं, ले तो सकते हैं, लेकिन जितना हो, मतलब वो मैं शुगर फ्री जो पिल्स होते हैं उसके बारे में बता रही हूँ, वो तो जितना कम मात्रा में लेंगे उतना बेटर है, अवॉइड कर सकते तो वो बेस्ट है। और दूसरा यहाँ पर हम फोकस करना चाहते हैं शुगर फ्री फूड्स जो मार्केट में मिलते हैं, है ना। पेशेंट बोलते ये तो शुगर फ्री था इसलिए मैंने खा लिया, तो शुगर फ्री तो था, लेकिन शुगर फ्री का उनका मतलब क्या है कि उन्होंने डायरेक्ट चीनी ऐड नहीं किया, लेकिन जो भी कार्बोहाइड्रेट्स होते हैं जैसे कि मैदा से बना हुआ है, तो मैदा जाके क्या बनेगा अंदर, ग्लूकोज ही तो बनेगा, है ना। तो कार्बोहाइड्रेट कंटेंट कितना है उस चीज में वो मायने रखता है। ऐसा नहीं कि सिर्फ चीनी नहीं डाला है तो हम कितना भी चाहे खा सकते हैं। तो कार्बोहाइड्रेट कंटेंट्स कितने हैं उसमें, वो जाके फिर वापस ग्लूकोज ही बनेगा। तो इसमें एक होता है शुगर फ्री, मतलब शुगर फ्री मतलब बहुत ही मिनिमल उसमें ऐड किया गया है, लेस देन पॉइंट फाइव ग्राम्स उसमें ऐड किया होता है, तो इसीलिए उसको शुगर फ्री बोलते हैं। दूसरा होता है रिड्यूस्ड शुगर, लेबल्स में, मतलब फूड लेबल्स में जो लिखते हैं ना उसका मैं बता रही हूँ। जब उन्होंने लिखा शुगर फ्री मतलब शुगर का content less than point five grams है। अगर रिड्यूस्ड शुगर लिखा है तो मतलब 25% जो सपोज उन्होंने कुछ एक स्वीट ऐसा कुछ एक आइटम बनाया है जिसमें उन्होंने लग, लिखा है रिड्यूस्ड शुगर और सेम आइटम नॉर्मल वैरायटी में भी है। तो नॉर्मल वैरायटी से देखा गया तो इसमें 25% कम शुगर है, उसका मतलब है रिड्यूस्ड शुगर। अगर किसी लेबल में है रिड्यूस्ड शुगर मतलब 25% कम मात्रा में डाला गया है। दूसरा है no added sugar. No added sugar भी एक वहां पर लिखा हुआ रहता है, मतलब जब बनाया जाता है, मतलब जो भी चीज़ है जब बनाया जाता है तो हमने एक्स्ट्रा शुगर एक परसेंट भी ऐड नहीं किया, लेकिन उसमें फिर आपको कार्बोहाइड्रेट का कंटेंट देखना है क्योंकि वो जाके वापस शुगर बनेगा। तो एक बार एक पति अपने बीवी से बोलता है कि मुझे फीकी चाय पीने के लिए डॉक्टर ने कहा है। तो बीवी बोलती है अलग अलग चाय बनाने की मेरे पास टाइम नहीं है, आप लड्डू खा के चाय बना लेना, चाय पी लेना, आपको फीकी लगेगी। <laughs> हाँ। और एक पेशेंट होता है कि रोज जा, रोज जाके अपने किचन में चीनी का डब्बा देख के फिर जाके सो जाता है, ऐसा रोज करता रहता है। तो उसके बीवी पूछती है आप ऐसा क्यों कर रहे हो, रोज जाके चीनी के डब्बे को क्यों देख रहे हो? तो वो बोलता है कि जब मैं डॉक्टर के पास गया था तो डॉक्टर ने बोला है कि आप रोज अपने शुगर को चेक करो। अभी हमारे पास ललिता बहन है, वो अभी हमको जो फुट केयर का जो <clears throat> इस कैंप में या वैसे भी डायबिटिक पेशेंट्स के लिए जो ट्रीटमेंट चलता है ये करते हैं, तो उसके बारे में थोड़ा बता दें। हाँ, वैसे तो भेजा है, वापस एक बार बता देंगे। तो ये कैंप जो है Diabetes का हर महीने चार दिन का होता है, हर महीने होता है चार दिन का, यूजुअली सेकेंड वीक नहीं तो फिर थर्ड वीक में, इन दोनों हफ्ते में कोई एक वीक में हम रखते हैं। और संडे से चालू होता है, संडे सभी आ जाएंगे, फिर मंडे ट्यूसडे वेंसडे आपका टेस्टिंग होता है, फिर थर्सडे रिटर्न। तो ये जो तीन दिन है उसमें हम आपको diet, exercise, blood test, full eye checkup, dental checkup, foot care, ये सब चीज़ें इसमें हो जाते हैं। उसके साथ साथ एजुकेशन क्लासेस, Diabetes के बारे में जानकारी, स्पिरिचुअल काउंसलिंग, ये सब भी इंक्लूडेड है। आ, कोई एक आइडियल है कि डायबिटिक पेशेंट के साथ एक अटेंडर आना ज़रूरी है, क्योंकि यूजुअली वाइफ एंड हस्बैंड होते हैं, है ना। तो जो खाना बनाने वाले हैं उनको भी तो पता होना चाहिए कि क्या करना चाहिए जाने के बाद, क्यों पेशेंट ने तो समझ लिया लेकिन बनाने वाले ने समझा नहीं, तो भी मुश्किल हो जाएगा ना।
या? जी हाँ हाँ, कैंप कर सकते हैं, कैंप कर सकते हैं। नहीं नहीं, आ, ये जो चार दिन का कैंप है ये पूरा रेसिडेंशियल कैंप है। मतलब आप संडे हॉस्पिटल, ग्लोबल हॉस्पिटल यहाँ हमारा जो है, यहाँ पर आएंगे, यहाँ एडमिट हो जाएंगे, फिर थर्सडे मॉर्निंग को ही आपका डिस्चार्ज होगा। तो चार दिन आप हॉस्पिटल में ही ठहरेंगे। अच्छा, अभी ललिता बहन हमसे दो पाँच दस मिनट बात करेंगे।
ओम शांति। Diabetes में फुट केयर की आवश्यकता क्यों है? Diabetes में फुट केयर की आवश्यकता क्यों है? सिर्फ Diabetes में ही नहीं, लेकिन जो नॉन डायबिटिक है उनको भी फुट केयर की आवश्यकता है। शुगर बीमारी का एक ही है, शुगर आप चेक करते हो तो क्या चेक करते हो? ब्लड चेक करते हो। और ब्लड आपके शरीर में कौन सा हिस्सा है जिसमें ब्लड की ज़रूरत नहीं है? पूरे शरीर में ब्लड की आवश्यकता है। तो ब्लड जहाँ जहाँ तक पहुँचता है वहाँ वहाँ आपको प्रॉब्लम होगा। लेकिन पैरों में सबसे ज़्यादा प्रॉब्लम क्यों होता है? जब हम अठारह, उन्नीस, सोलह, सत्रह साल के होते तब तक हमारा पैरों की जितनी भी, जितना भी बढ़ना है उतना बढ़ता है। बाकी उसके बाद जब हम स्कूल में, कॉलेज में हैं तो उसके बाद क्या होता है, हम ऊपर बढ़ते हैं जब हम ऐसे होते हैं तब, लेकिन बाद में हम ऐसे होते हैं। लेकिन हमारा तो एक्स्ट्रा वेट कहाँ होता है फिर? हमारे पैरों पे। अगर हमारे एक्स्ट्रा वेट हमारे पैरों पे है तो हमको हमारे पैरों का एक्स्ट्रा ध्यान रखना चाहिए, लेकिन हम ध्यान बिल्कुल भी नहीं रखते, है ना। पूरा दिन हम क्या करते हैं, चेहरे को कितनी बार मिरर में देखते हैं, पैरों को कितनी बार देखते हैं? कौन देखता है पैरों को? यहाँ बैठे उसमें से कितने लोग हैं जो पैरों को देखते हैं? अभी बहुत सारे लोगों का ऐसे हो रहा है। अभी मैं डायबिटिक पेशेंट ही नहीं देख रही हूँ, नॉन डायबिटिक भी देख रही हूँ, तो उसमें मैंने बहुत सारे लोगों का देखा है। अभी अभी मैं नाम किसी का भी नहीं लूँगी, लेकिन अभी एयरफोर्स का एक बड़ा ऑफिसर आया था, उसके पैरों में वो मुझे दिखा रहा है कि दीदी इधर काला हो गया है। क्यों हो गया है? मैंने उनको पूछा कि आप पैर में कभी साबुन लगाते हो? तो बोले नहीं नहीं, मेरी वाइफ हमेशा बोलती है लेकिन मैं कभी साबुन नहीं लगाती। तो साबुन नहीं लगाएंगे पैर में, फिर आपका मैला सारा जमा होते होते एक लेयर बन जाता है और वही स्किन डिजीज़ का रूप ले लेता है। इसके लिए आपको अपने पैरों को बहुत अच्छी तरह से, पैरों को साबुन, अपने बी के भाई बहनें बताते हैं कि नहीं, ऊपर से शावर जितना पानी पैरों में गिरता है उतना ही हम पैर धोते हैं, बाकी एक्स्ट्रा पैरों के लिए मेहनत नहीं करते। एक भाई ने मुझे बताया कि बोले मेरी मम्मी बोलती है लोगों को मुंह में लगाने के लिए साबुन नहीं मिलता, आप पैरों में क्यों लगा रहे हो? तो मैंने ये सब हमारे यहाँ तो फिर पैर कैसे आपके ठीक हो गए? जिसको आप पूरा दिन आप किसके ऊपर खड़े, पैरों के ऊपर खड़े हो, तो वो हम ध्यान नहीं दे रहे। तो पैरों का नहीं, मालिश तो छोड़ो, मालिश तो एक्स्ट्रा हो गया, लेकिन अब पैरों को आप स्नान कर रहे हो तो पैरों को वॉश करना बहुत ज़रूरी है, लेकिन हम वो भी नहीं कर रहे हैं। तो एक्चुअली देखा जाए तो सिर्फ डायबिटिक नहीं, नॉन डायबिटिक पेशेंट को भी पैरों में बहुत सारे प्रॉब्लम होते हैं। हम ये भूल जाते हैं कि हम अपने पैरों पे खड़े हैं, और अगर पैरों में कब हमको याद आता है, जब हमको पैरों में कुछ प्रॉब्लम होता है, और वो प्रॉब्लम भी कौन सा, हम व्हील चेयर पे चले जाए या फिर बेड रिडन हो जाए, एक गिलास पानी के लिए मोहताज हो जाते, किसी के पास मांगना पड़ता है, तब पता पड़ता है कि हमारे पैरों का हमारे जीवन में कितना महत्व है। उसके पहले किसी को भी याद नहीं होता। हालांकि एक साथ कुछ भी नहीं होता है, अचानक से एम्पुटेशन हुआ ऐसा कभी भी नहीं होता है। कॉर्न हो गया है, कैलस हो गया है, इनग्रो नोट और टो नेल इनग्रो हो रहा है, ये सब क्यों हो रहा है कि हम उसके तरफ ध्यान नहीं देते। पैरों को कभी भी हम चेक नहीं करते, जो कि हमको रोज़ करना, लेकिन हम कभी भी कभी हमारे पैर में पता पड़ रहा है कि कहीं कुछ चुभन हो रहा है, नेल में प्रॉब्लम हो रहा है, पैरों के नीचे दर्द हो रहा है, एड़िया फट रही है, लेकिन हम उस तो हमको Diabetes में क्या करना है क्या नहीं। मेरे मुझे पास मेरे पास एक क्लास है दो घंटे का, लेकिन मैं आपको पंद्रह मिनट में सुनाने वाली हूँ, इसके लिए मैं थोड़ा फास्ट और शॉर्ट में सुना रही हूँ। तो हमको क्या करना है, क्या नहीं करना है, और Diabetes पेशेंट के लिए क्या डेंजर है, वो मैं आपको, हमको क्या करना है, रोज़ हमको अपने पैरों को अच्छी तरह से चेक और चेक क्या करना है, सिर्फ चेक करना है। चेक करना है मैंने क्या करना है, आपको देखना है आपके पैर में कहीं कलर चेंज तो नहीं हो रहा है, कहीं हमारे नाखून जो है वो टेढ़े तो नहीं हो रहे हैं, हमारे पैरों में क्रैक्स हैं, ये सब देखना। नाखून हमको निकालने हैं तो कैसे निकालने हैं, नाखून निकालने वक्त क्या करना है। हमारे यहाँ ऐसे होता है कि जब हम नाखून नाखून जो निकालते हैं तो कैसे निकालते हैं, नेल कटर से निकालते हैं, ब्लेड से भी निकालते हैं, कैंची से भी निकालते हैं, लेकिन क्या करते हैं, छः महीने तक हमको नाखून निकालने का टाइम नहीं मिलता है। छः महीने तक हम तो हम कितने पेशेंट का ऐसे देखा है, छः महीने तक नेल कटिंग नहीं करेंगे, और जब करेंगे तो आगे के छः महीने का कर देंगे। तो क्या होगा, क्या होगा, एक साथ ही छः महीने का आगे का कर देंगे तो इतना अंदर तक जाते हैं, तो ये आप सब सबने देखा होगा, यहाँ से ब्लीडिंग शुरू होना शुरू होता है। और इनग्रो टोनेल जो होता है, इसी के कारण वो ज़्यादा करने से क्या होता है, जो हमारा ये नाखून है यहाँ से कट कर दिया तो क्या हो जाता है, फिर वो जब ये आसपास का जो मसल्स है उसके ऊपर आ जाता है, क्योंकि जगह हो गया, उसके ऊपर आ जाता है, और फिर नेल जब बढ़ता है तो उसके अंदर घुसना शुरू हो जाता है। इसके अंदर सॉफ्ट टिश्यूज़ है, और जब आपका नेल इतना हार्ड है और वो उसके अंदर घुसने लगेगा तो क्या होता है, इन्फेक्शन हो जाता है, ब्लीडिंग शुरू होता है, इन्फेक्शन शुरू होता है। और कितना भी शक्तिशाली व्यक्ति हो वो रोएगा ज़रूर, वो उसके वजह से डॉक्टर के पास जाओगे, सर्जन के पास जाओगे तो वो क्या करेंगे, उसके लिए बहुत लंबी लिस्ट देंगे इन्वेस्टिगेशन करने के लिए। उसके बाद उसको नेल को ओटी में जाके उसको पूरा नेल उसको रिमूव कर देंगे और पेशेंट बेड रिडन होगा, फिर उसके बाद बहुत सारा ड्रेसिंग चलेगा। इसके लिए ये करने की ज़रूरत नहीं, अपने या ये नेल कटिंग करने के लिए या इनग्रो नेल को, इनग्रो नेल हम उसको हम ठीक कर सकते हैं, ऐसे अपने पास इंस्ट्रूमेंट्स हैं। तो अपने यहाँ ये सब होता है, बिना इसके सर्जरी के हम कॉर्न भी निकाल सकते हैं। ये कैलोसिटीज़ है, क्रैक्स है, अगर क्रैक्स तो देखा जाए तो सभी के पैर में क्रैक्स होते ही हैं, तो क्रैक्स ना हो इसके लिए क्या करना है, मैं आप लोगों को तुरंत ट्रीटमेंट बता देती हूँ ताकि फिर <laughs> ये ना हो कि क्या करना है। तो क्या करना है आपको, क्रैक्स है, किसी को कितने भी बड़े क्रैक्स है तो आपको क्या करना है, हम अपना हमारे यहाँ आने के बाद तो हम वाटर मसाजर में आपके पैरों को डाल के अच्छी तरह से डिसइनफेक्ट करके उसको ट्रीटमेंट करते हैं। लेकिन अगर आप घर में हो तो आपको गुनगुने पानी में एक माइल्ड शैम्पू डाल के आपको पंद्रह मिनट तक अपने पैरों को भिगाना है। उसके बाद आपको टर्किस के टॉवल से आपके पैरों को अच्छी तरह से साफ करना है और एक ही दिन में नहीं, ये आपको दो दिन छोड़ के, एक दिन छोड़ के अब करते रहना है। तो एक ही दिन में रगड़ दोगे तो फिर वो फिर ड्रेसिंग के लिए जाना पड़ेगा आपको। एक ही दिन में पूरा नहीं करना है उसको, जितने धीरे धीरे हुआ वैसे धीरे धीरे आठ दिन, आठ दस दिन तो लगेगा ही लगेगा। तो उसको अच्छी तरह से वॉश करना है, फिर अच्छे साफ पानी से उसको वॉश करके उसको ड्राई करना है। स्पेशली उंगलियों के बीच में आपको अच्छी तरह से ड्राई करना है। देखा गया कि हम लोग सभी क्या करते हैं, जब हम नहाते तो बड़ा टर्किस का टॉवल लेके पूरे बॉडी को ड्राई करते हैं, लेकिन उंगलियों के बीच में कोई भी सुखाता नहीं है और ये कारण बन जाता है ये वेब स्पेस फंगल इन्फेक्शन का। तो ये उंगलियों के बीच में हमको हमेशा ड्राई करना है, नहीं तो उंगलियों के बीच में क्या होता है, फंगल हो जाता है और वो फंगल इन्फेक्शन होने के कारण क्या हो जाता है, फिर आपको ऊपर से दिखेगा नहीं, पैर ऐसे है आपको ऊपर से दिखेगा नहीं। जिनके पैर में न्यूरोपैथी है उनको दर्द भी नहीं होगा, इचिंग भी होगा, उनको पता भी नहीं पड़ेगा और वो इन्फेक्शन ऊपर चलता जाएगा। कब पता पड़ेगा? जब आपका पैर रखने के बाद ब्लीडिंग हो रहा है, पस दिख रहा है, तब आपको पता पड़ेगा या आपके कपड़े खराब होते, तब तक केस आपके हाथ से बाहर जाता है। तो इसके लिए आपको अपने पैरों को अच्छी तरह से ध्यान रखना। हमारे माताएं हैं, हमारे स्पेशली हमारे भारत की या हमारे यहाँ की माता, सभी माता है, क्या करती है, जब भी बाथरूम में जाएगी पैर को गीला किए बिना बाहर कभी भी नहीं आएगी और पैर कभी भी पोंछेगी नहीं, कभी भी नहीं। यहाँ कितनी माताएं बैठी पूछ लेना, उंगलियों के बीच में तो कभी भी पोंछती नहीं। और खासकर ऐसा है कि हमारा स्नान करने का टाइम भले आधा घंटा है, पौना घंटा है, लेकिन जब तक हमारे पैर वॉश करने का टाइम आ जाता है तब तक हमारा टाइम पूरा हो जाता है। नहीं, टाइम ही पूरा हो जाता है स्नान का, नहीं हमारे पास टाइम नहीं है, उंगलियों के बीच में टाइम नहीं है। ऐसा करेंगे तो फिर आपको एम्पुटेशन करके उधर आईसीयू में पड़ने के लिए टाइम मिल जाएगा दो चार महीने तक। और फिर वो एक बार एम्पुटेशन होने के बाद क्या होता है, उसी जगह से फिर से इन्फेक्शन होता है, क्योंकि भगवान ने ऐसी कोई भी चीज़ हमारे बॉडी में ऐसे खाली पड़ी जैसे माताएं करती है, थोड़ा सा सब्जी पड़ा है उसमें ऐड कर दो, ऐसा नहीं है। ये पलकों से लेके आप पैरों के नाखून तक सब कुछ हमारे शरीर में बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले कर रहे हैं। इसके लिए अगर हमारे नाखून का, नाखून भी आप ज़रूरत से ज़्यादा बढ़ा दो। अभी आठ दिन पहले ही हमारे पांडव का पेशेंट, उसको नाखून फुटबॉल खेलते वक्त नाखून टच हुआ है और ऊपर पूरा वो उल्टा हो गया है। इसके लिए ज़्यादा एक्स्ट्रा नाखून बढ़ाना भी नहीं है, ज़्यादा काटना भी नहीं है। ज़्यादा छः महीने का आगे काटोगे तो भी प्रॉब्लम है। तो इसके लिए आपको नाखून को स्किन लेवल से ही काटना है, ये याद रखना है और काटना ही है। अपने पैरों को अच्छी तरह से आपको ध्यान देना है, रोज़ वॉश करना है। और क्रैक्स के लिए मैंने बता दिया है कि आपको फिर ड्राई करके उंगलियों के बीच में स्पेशली ड्राई करके उसमें पेट्रोलियम जेली लगाना है। पेट्रोलियम जेली स्किन टॉनिक है, वो लगाओ तो बहुत अच्छा। ये तेल और ये बहुत सारे तेल, अभी सबके नाम नहीं लेती हूँ मैं, सारे ते, तेल लगाने से क्या होता है कि चींटियाँ आ जाती है, कपड़े खराब हो जाते हैं और बहुत जल्दी वो निकल जाता है। लेकिन पेट्रोलियम जेली आप लगा के सॉक्स पहनोगे तो कैसा भी आपके पैर में एड़ी फटी हुए तो भी आपका वो आठ दिन में तो ठीक होगा ही होगा। उसके बाद आप नैरो फुटवेयर जो पहनते हैं, बुनियन की होता है, उंगली के ऊपर उंगली चढ़ जाता है, टेढ़ा हो जाता है, ये पैरों में बुनियन हो जाता है, मना हड्डी बाहर निकलता है। क्यों निकलता है अंगूठे के पास? क्योंकि जो लोग नैरो फुटवेयर पहनते हैं, माना आगे का हिस्सा एकदम तंग है, एकदम नैरो है, आपके उंगलियों को बैठने के लिए उसमें जगह ही नहीं है। ज़बरदस्ती आप कबड़ में कबड़ ठोस दो, एक निकालने के जाओ तो सारे गिरते हैं। उसी तरह से आपकी उंगलियां अगर आपके पैर में हिलेगी नहीं आपके फुटवेयर में, तो क्या होगा, तो वो उतनी ही जगह में वो उंगलियां एडजस्ट हो जाएगी और कहाँ कहाँ एडजस्ट होगी वो फिर उंगलियां टेढ़ी होने लगती। बहुत लोगों के आगे जो है टच करता है, शूज़ में टच करता है, उनके पैर में भी प्रॉब्लम हो जाता है, सारे नाखून उनके इन खराब हो जाते हैं। तो ये बहुत छोटी छोटी वजह से एम्पुटेशन होता है, तो वो सब हमको ध्यान रखना है। तो Diabetes पेशेंट के पैर, नॉन डायबिटिक को भी ये सारे प्रॉब्लम होते हैं, लेकिन Diabetes वालों को क्यों ध्यान देना है? क्योंकि Diabetes लोगों को इन्फेक्शन जो होता है वो मल्टीप्लाई होके बढ़ता है, तुरंत बढ़ता है। अगर शुगर हाई है तो तुरंत वो बहुत ज़्यादा बढ़ जाता है, और शुगर कब हाई होगा उसका तो कोई पता ही नहीं होता है। इसके लिए पैरों का बहुत अच्छी तरह से ध्यान देना है। पर दूसरी बात, पैरों में जब भी आप फुटवेयर लेने जाओ तो शाम के टाइम पे फुटवेयर लेना है। जब हमने पहना तो क्या था, बहुत अच्छा आ रहा था, लेकिन बाद में नहीं आता है, क्यों? क्योंकि वो टाइम सही नहीं था। शाम के टाइम में फुटवेयर लोगे तो आपका पैर उस वक्त सही इसमें होता है, उसका एक्सप्लेनेशन नहीं करती मैं। हो गया टाइम? ओम शांति।
कैंप में तो हाँ, कैंप में तो इसके बारे में और डिटेल में बताएंगे, यहाँ पर भी एक बार करवा सकते हैं वापस। हाँ हाँ, क्योंकि ये पाँच दस मिनट में कवर करने वाला टॉपिक नहीं है, तो इसीलिए इसको विस्तार से। हाँ हाँ।
तो यहाँ जो है किसी को भी Diabetes फुट मतलब फुट केयर के बारे में अगर जानना चाहते हैं तो ग्लोबल हॉस्पिटल में डायबिटिक फुट केयर एक अलग सा डिपार्टमेंट है, वहाँ जाके ललिता बहन से मिल सकते हैं, तो वो और आपको क्लैरिफाई करेंगे। हाँ, <laughs> बाईस नंबर। ठीक है, अभी यशोदा बहन और समीक्षा बहन एक छोटा सा एक्टिविटी करवाएँगे।
ओम शांति। अभी जो कुछ भी सुना आपने, तो उसको अभी हम एक्ट करके ड्रामा के रूप में हम आपको समझाएँगे।
तो हमारा जो ड्रामा है, ड्रामा का टाइटल रहेगा मेजर कॉम्प्लिकेशंस ऑफ Diabetes, कि अगर Diabetes बढ़ जाए तो क्या-क्या दिक्कतें आ सकती हैं। तो इस ड्रामा में यशोदा बहन डॉक्टर हैं और तीन पेशेंट्स रहेंगे। एक पेशेंट होंगे सुशील भाई, जो आँखों का रोल प्ले करेंगे, दूसरे पेशेंट होंगे दीदी, वो किडनी का रोल प्ले करेंगे, और तीसरे पेशेंट होंगे त्रिवेणी दीदी, उनका पैरों का रहेगा। ठीक है, तो ड्रामा के थ्रू हम आपको जो मैसेज देना चाहते हैं आप उनको कैच करें और फिर आपसे पूछेंगे कि आपने क्या सीखा। Thank you. Om Shanti.
डॉक्टर साहब नमस्ते, कैसे हैं आप?
मैं ठीक हूँ, आप कैसे?
डॉक्टर साहब पिछले कुछ दिनों से मैं महसूस कर रहा हूँ कि मेरी आँखों में कुछ धुंधलापन दिखाई दे रहा है, कुछ काला काला दिखाई देता है, ठीक से नहीं दिख रहा है, तो इसकी क्या वजह हो सकती है?
ये कब से हो रहा है आपको?
ये जब से ये सीरीज चालू हुई है, लगभग पिछले दो ढाई महीने से।
अच्छा, तो आपने कोई टेस्ट करवाया?
नहीं, टेस्ट अभी मैं प्रथम बार ही आपके पास में आया हूँ।
अच्छा, तो आप एक काम करिए, जाइए अपना शुगर टेस्ट करवाइए और मेरे पास आइएगा आप।
तो ये कहाँ जाना है?
ये लेबोरेटरी जाना होगा आपको, तो कुछ फॉर्म से वो फिलअप कर, कर लीजिए आईपीडी में, फिर आपको आगे का प्रोसेस वो बताएँगे।
लेबोरेटरी में जाना। हम्म। तो कहाँ पर है ओपीडी अपना लेबोरेटरी कहाँ है?
अभी आप जाइए।
लेबोरेटरी अच्छा, दूसरी जगह जाए, ठीक है, लेबोरेटरी में।
ओम शांति डॉक्टर।
ओम शांति।
आजकल है ना दो दो महीने से मेरे को थोड़ा ज़्यादा बाथरूम ऐसे सुसु ज़्यादा आता है, फिर पैरों में बहुत दर्द होता है, स्वेलिंग होती है।
स्वेलिंग होती है। ये कब से हो रहा है आपको?
दो महीने से हो रहा है।
दो महीने हो गए। आपने कोई टेस्ट करवाया?
नहीं, नहीं करवाया।
शुगर टेस्ट करवाया? घर में किसी को Diabetes की प्रॉब्लम है?
नहीं, घर में किसी को भी नहीं है।
तो एक बार आप जाके टेस्ट करवा के आइए, टेस्ट करवा के आइए।
ठीक है, ओम शांति।
ओम शांति। ऐसे मेरे को है ना पैरों में जलन सा होता है और झुनझुनाहट जैसे होता है और जैसे कि वो चींटी सुई जैसे।
ये कब से हो रहा है आपको?
ये दो तीन महीने से हो रहा है।
अच्छा, अ, घर में किसी को Diabetes है?
हाँ, माता जी को था उसका चार सौ जितना रहता था, चार सौ।
हम्म। तो आपने अपना शुगर टेस्ट करवाया?
नहीं करा लेंगे आप कहेंगे तो।
आप अपना टेस्ट करवाइएगा, शुगर टेस्ट करवाइएगा। ओके। तो
फ्री, फ्री का सिक्का भी लगाना,
हाँ जी,
फ्री का सिक्का भी लगाना।
हाँ जी, हाँ।
ओम शांति।
डॉक्टर साहब नमस्ते। तो आपने कल जैसे कहा था कि लेबोरेटरी में जाके अपनी ब्लड टेस्ट वगैरह कराओ, तो ये सारी रिपोर्ट आ चुकी है,
मैं बता रहा है कि आपका ब्लड शुगर लेवल हाई है, तो इसके कारण आपको धुंधला धुंधला दिख रहा है,
तो उसका क्या कारण है, क्यों हाई हुआ,
क्योंकि आपके आँखों तक ब्लड ठीक से पहुँच नहीं पा रहा है, इसलिए आपको धुंधला धुंधला दिख रहा है।
तो वो क्यों नहीं पहुँच पा रहा है ब्लड, इसका कारण
ये इसलिए क्योंकि आपका शुगर लेवल हाई है, इसलिए।
तो कैसे हाई हो गया, उसका कारण क्या, कुछ क्या है अभी?
टेंशन के कारण आप अपने डाइट पे काम नहीं करते हो।
टेंशन
हाँ, ये जो सारी सीरीज़ आपने सुनी तीन दिन की, तो उसमें दीदी ने आपको बहुत सारी बातें समझाई होगी, तो इस पे काम करना है आपको। मैं आगे फिर बताऊंगी। आपको क्या इस तरह से दिखता है?
इससे थोड़ा कम दिखता है, तो ज़्यादा ही दिख रहा है।
अच्छा, ये इसलिए होता है क्योंकि जब डायबिटी, अ, मतलब शुगर लेवल हाई होता है तो आंखों में इस तरह से दिखने लगता है, क्योंकि खून ठीक से ना पहुंचने के कारण, तो उनकी आंखें ऐसे हो जाती हैं। ओके,
तो इसके लिए कोई विशेष एक्सरसाइज वगैरह?
हाँ, वो जो दीदी ने बताया आपको, तो उसको फॉलो करना है।
चलो ठीक है, लो अभी दूसरे पेशेंट आ गए आपकी।
आपका भी शुगर लेवल हाई दिखा रहा है, चार सौ से भी ज़्यादा है जी। तो ये इसलिए हो रहा है, आपके पैरों में सूजन है, क्योंकि आपकी जो किडनी है वो प्रॉपरली फंक्शन नहीं कर पा रही है। नहीं नहीं, डरने की कोई बात नहीं है। ये इसलिए इंटरप्ट मत करिए प्लीज़, क्योंकि, अ, किडनी का काम होता है फिल्ट्रेशन करना, खून को प्रॉपर फिल्टर करता है। अगर वो फिल्टर नहीं कर पाता है, जो बॉडी का जो ग्लूकोज है, वे मतलब वेस्ट के साथ सारा सब कुछ जा रहा होता है, इसलिए किडनी प्रॉपर फंक्शन नहीं कर पाती है। तो उसके उसके कारण हमारे लंग्स में पानी भर जाता है और फिर और चेहरे पे एक सूजन आ जाती है, क्योंकि ज़्यादा किडनी पे लोड हो रहा है, प्रेशर पड़ रहा है, इसलिए आपकी किडनी किडनी पे इफेक्ट इफ़ेक्ट पड़ रहा है। ये इसलिए हो रहा है क्योंकि आपकी शुगर लेवल हाई है। ये आप अगर आप प्रॉपर केयर नहीं करोगे तो फिर आपकी किडनी ऐसे हो जाती है। इसको हम कहते हैं नेफ्रोपैथी। और उससे पहले जो आ, सुशील भाई की भाई ने जो बताया कि उनको प्रॉब्लम है आँखों का, उसको कहते हैं रेटिनोपैथी। जिनको प्रॉपर दिखाई नहीं देता है, इसको हम कहते हैं रेटिनोपैथी, जिनको ठीक से दिखाई नहीं देता है, तो ऐसे प्रॉब्लम हो जाती है। और ये है नेफ्रोपैथी, जिनकी किडनी प्रॉपर फंक्शन नहीं कर पाती है हाई शुगर लेवल के कारण, तो इससे बीपी भी बढ़ने का चांसेस रहता है, तो ऐसे हो जाता है। हाँ जी, धीरे धीरे डैमेज होने लगते हैं अगर आप प्रॉपर अपने डाइट पे कंसंट्रेट नहीं करोगे, अगर मेडिटेशन सॉरी मेडिसिन्स प्रॉपरली नहीं लोगे और अपने एक्सरसाइज पे काम नहीं करो, एक्सरसाइज नहीं करोगे तो आपके बॉडी पे इफ़ेक्ट करेगा। तो इन तीन चीज़ों चीज़ों को बहुत अच्छे से आपको फॉलो करना है। आपकी पहली किडनी ऐसे थी, खुश थी, बहुत खुश थी, हाँ, ऐसे हो जाएगी अगर आप प्रॉपर डाइट को फॉलो नहीं करेंगे, हाँ, तो ऐसे हो जाएगा।
नहीं मालूम ही नहीं है ना शुगर आया।
अब वो टेस्ट करवाना होगा आपको, टेस्ट से ही अभी पता चला ना आप आए, हाँ, तो अभी आपको रेगुलर मेडिसिन्स लेनी है और कैंप अटेंड करना है।
अभी पता चला ना, अभी पता चला।
तो आपके पैरों में स्वेलिंग है, जब भी आप चलते हैं तो फिर आपको पता नहीं चलता है कि कैसे आपके पैरों से चप्पल उतर जाती है, ये पता ही नहीं चलता है, क्योंकि आपके पैरों में कोई सेंसेशन नहीं है, इसलिए क्योंकि आपके पैरों तक प्रॉपरली खून पहुंच नहीं पा रहा है, इसलिए सेंसेशन नहीं होता है।
वो जैसे रोलर से पैर ऐसे करते हैं, दो तीन मिनट करे तो आप समझते हैं कि उससे ब्लड जाएगा ऊपर।
आप कुछ भी करो, आप कुछ भी करो वो होता नहीं है, क्योंकि आपके पैरों तक ब्लड ही सर्कुलेट नहीं कर रहा है, तो फिर वो आ, कुछ हो ही नहीं सकता।
अगर आपके पैरों में अगर कुछ भी लग जाए, जैसे ललिता दीदी ने बताया कि अगर कुछ भी हो जाता है, एक स्मॉल इंजरी होती है, वो इतना बड़ा हो जाता है। क्योंकि
वॉकिंग करने से फिर वो ब्लड सप्लाई होगा अच्छा सा।
नहीं, प्रॉपर डाइट पे कंसंट्रेट करना है, एक्सरसाइज और वॉकिंग और मेडिसिन्स टाइम से लेना, इन सारी चीज़ों पर अगर आप ध्यान दोगे तो सब कुछ ठीक रहेगा।
तो शुगर कितनी आई है मेरी?
आपकी तो 300 से भी ज़्यादा है।
तो मेथी का मैं अगर पानी पी लूँ तो वो शुगर ठीक हो जाएगी।
अब वो आप डॉक्टर से ही, हाँ, ये हम आपको फिर बताएंगे। अभी आपको इतना करना है, जस्ट वी हम आपको इन्फॉर्मेशन बता रहे हैं।
तो सूजन है तो मालिश ऐसा कुछ कर सकते हैं पैरों को।
हाँ, आप सुनिए, आपको क्या, अभी देखिए, अगर अगर पैरों को अगर कुछ घाव भी हो जाता है ना कि कुछ समझ में नहीं आता है, वो छोटा सा घाव इतना बड़ा हो जाता है, तो इसको हम कहते हैं न्यूरोपैथी। इस तरह से स्वेलिंग हो, हो, होने लगता है पैरों में, फिर बाद में एक छोटा सा घाव ऐसे हो जाता है। अगर हम अपने ऊपर अगर काम नहीं करेंगे, अगर हम अपने शरीर का ध्यान नहीं रखेंगे, प्रॉपर मेडिसिन्स वगैरह, डाइट, एक्सरसाइज वगैरह नहीं करेंगे, तो हमको ये बीमारी आ सकती है। तो ये सारा अवेयरनेस हमको तीन दिन के कैंप में पता चला, तो इसको हम फॉलो करेंगे और जो कैंप अभी आने वाला है उसमें भी हम अटेंड करेंगे जिसको Diabetes की बीमारी है।
Thank you, आपने इतनी सारी जानकारी दी है,
ओम शांति।
डॉक्टर साहब जैसे कहते हैं दे दान तो छूटे ग्रहण, तो अगर हम शुगर दान करें किसी को तो हमारी शुगर खत्म हो जाएगी।
शुक्रिया।
ओम शांति।
विश्वास है इस जंग में हम जीतेंगे, हम जीतेंगे। विश्वास है इस जंग में हम जीतेंगे, हम जीतेंगे। फिक्र नहीं ये दुनिया क्या कहती, क्या कहती, फिक्र नहीं ये दुनिया क्या कहती, क्या कहती। विश्वास है इस जंग में हम जीतेंगे, हम जीतेंगे।
हर सुबह ईश्वर से मैं शक्ति ऐसी मांगू, हर सुबह ईश्वर से मैं शक्ति ऐसी मांगू।
जीत सकूँ इस जंग में हार कभी न मानूं, जीत सकूँ इस जंग में हार कभी ना मानूं।
विश्वास है इस जंग में हम जीतेंगे, हम जीतेंगे। अफसोस नहीं टाइफन होने का, अफसोस नहीं टाइफन होने का।
गर्व करूँ मेरे जीवन में भेंट है अनमोल कोई, गर्व करूँ मेरे जीवन में भेंट है अनमोल कोई, भेंट है अनमोल कोई, भेंट है अनमोल कोई।
विश्वास है इस जंग में हम जीतेंगे, हम जीतेंगे। मधुमेह के साथ सफर में खास मित्र इंसुलिन है, मधुमेह के साथ सफर में खास मित्र इंसुलिन है।
इंसुलिन मेरे जीवन में एक अनोखी शक्ति है, इंसुलिन मेरे जीवन में एक अनोखी शक्ति है।
विश्वास है इस जंग में हम जीतेंगे, हम जीतेंगे।